पूर्णिमा के दिन है और शरत पूर्णिमा के दिन माता लक्षमी को खीर का भोग जरूर लगाया जाता है तो मैंने सुचा क्यूं ना आपके साथ खीर की एक स्पेशल रेसिपी शेयर की जाए इसके साथ साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहती हूं आज शरत पूर्णिमा तो है ही लेकिन इसके साथ साथ आज रात को चंदर ग्रहन भी लग रहा है तो अगर आप माता लक्षमी के लिए खीर का परशाद बनाना चाहते हैं तो दोपैर चार बज़े से पहले पहले आप ये परशाद बना कर रख लें क्योंकि इसके बाद सूत काल लग जाएगा और सूतक काल में भोका परसाद नहीं बनाया जाता तो चलिए आएए देखते हैं खीर को बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए सबसे पहले हम यहां पर ले लेंगे 4 लेटर फुल क्रीम दूद्ध खीर बनाने में फुल क्रीम दूद का ही इस्तमाल होता है और अभी इसको मैंने बॉइल नहीं किया है हम कच्चे दूद्ध से ही खीर बनाएंगे उसके बाद मैंने यहां पर ले लिया है एक कप चावल का चावल आप कोई सा भी ले सकते हैं आम तोर पर खीर बनाने के लिए टुकड़ा चावल का इस्तमाल किया जाता है लेकिन अगर आपके पास टुकड़ा चावल ना हो तो आप बास्मती चावल से भी खीर बना सकते हैं तो मैंने यहां पर एक कप चावल ले लिया है अब हम चावल को दो से तीन बार पानी से धो लेंगे खीर बनाने का मेरा तरीका ठोड़ा सा लग है आज मैं आपके साथ वही शे पानी हलका सा गुंदुना हो जाए पिर इसमें हम डाल देंगे चावल अब इन चावलों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसमें एक बॉयल आने तक का वेट करेंगे पांच मिनट लगेंगे बॉयल होने में तब तक हम देख लेते हैं हमें खीर में कौन कौन से ड्राइफूट डलने हैं मैंने यहां पर ले लिया है सूखा नारियल अखरोट लिये हैं किश्मिश ले लिये हैं आप अपने टेस्के अकॉर्डिंग ड्राइफूट इसमें कम या साधा कर सकते हैं और मैंने यहां पर कुछ बादाम को रात को भीगो दिया था अब इनको मैं शील कर बारिक बारिक काट लूँगी क्यूंकि खीर में बादाम भीगे हुए ही अच्छे लगते हैं तो मैंने यह रात को ही भीगो दिये थे चावलों को जब हम बॉयल करेंगे हम गैस का फ्लेम हाई रखेंगे तो देखिए चावलों में अच्छा सा एक बॉयल आ चुका है चावल गल भी गए है अब देखते हैं हमें आगे क्या करना है बॉयल किये हुए चावल के अंदर हम दूद को एट कर देंगे दूद डालते वक थोड़ा सा ध्यान रखेंगे जब हम कच्चे दूद से खीर बनाते हैं तो उसका स्वात दोगना बढ़ जाता है और इसका टेक्स्चर भी बहुत अच्छा आता है तो अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे दूद डलने के कारण चावल नीचे बैठ जाते हैं इसलिए हमें इसे एक बारी मिक्स करना होगा अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे जब तक खीर पक रही है तब तक हम देख लेते हैं हमें ड्राइफ रूट को किस तरह काटना है तो नारियल के तो मैं छोटे छोटे पीस कर लोगी आप चाहो तो इसको कद्दू कस करके भी डाल सकते हो तो यह देखिए मैंने किस तरीके से इसको काटा है बिल्कुल बारीक बारीक काटेंगे अब हम अखरोट को भी इसी तरीके से काट लेंगे खीर के अंदर ड्राइफ रूट जो भी आप डालना चाहते हैं वो अपनी पसंद का रख सकते हैं बस जब आप बादाम डालें तो कोशिश यही करिए बादाम को आप रात बर भीगो देंगे और उसके बाद आप खीर के अंदर उसको डालेंगे तो यह लीजिए मैंने अक्रोट को भी बारिक बारी काट लिया है इस तरह से आप भी काट लेंगे यह देखिए इस तरह अगर आप रात को बादाम भीगोना भूल जाएं तो आप दिन में एक बरतन में गरम पानी कर लीजिए और उसमें बादाम को 2-3 घंटों के लिए भीगो दें बिल्कुल इसी तरीके से बादाम का छिलका उतरेगा जैसे मैंने यह सारी रात के लिए बादाम को भीगो दिया था तो चलिए अब आगे देखते हैं क्या करना है जब आप कड़ाई में दूद को बॉयल करेंगे आप भी इसी तरीके से एक जाली रख दीजिए ताकि इसके अंदर कोई मच्छर या कोई अन्य चीज ना गिर जाए तो अब हम इसको एक बार मिक्स कर लेंगे 15-20 मिनट तक इसको लो फ्लेम पे पकने देंगे जब तक खीर पक रही है हम देख लेते हैं बादाम को कैसे काटना है मैंने बादाम के छिल के उतार लिए हैं अब इसको हम बारीक बारीक काट लेंगे यह देखे इस तरीके से हम काटेंगे बिल्कुल बारीक काटेंगे इस तरह 15-20 मिनट हो गए हैं अब एक बार हम ढखकर नटाकर देख लेते हैं खीर कितनी पकी है आप देखेंगे दूद जब बॉयल हो रहा होगा कड़ाई के साइट पर यहाँ पर मलाई कट्थी होती जाएगी आपने उस मलाई को इस तरीके से निकालना है और वापिस से दूद में मिक्स करना है जैसे जैसे दूद में बॉयल आता जाएगा यह मलाई कट्थी होती जाएगी और हमने इसी तरीके से मलाई को निकाल कर दूद में मिक्स करते जाना है इससे क्या होगा हमारी जो खीर बनकर तयार होगी वो बिल्कुल रबड़ीदार बनेगी खीर को इसी तरह हमने आदे घंटे के लिए लो फ्लेम पर पकने देना है जैसे जैसे बॉयल आएगा आप इसको इसी तरीके से मिक्स करते जाएंगे इस तरह देखे थोड़ी सी मैनज जरूर है लेकिन जो खीर बनकर तयार होगी तो सभी आपकी तारीफ करेंगे कि वा इस तरह की खीर हमने कभी भी नहीं खाई यह देखे इस तरह से हम मिक्स करेंगे यहाँ पर देखे मलाई फिर से इकटी हो रही है हम इसको निकालते जाएंगे और इसमें मिक्स करते जाएंगे अब हम खीर के अंदर डालेंगे इलाइची खीर के अंदर इलाइची का स्वाद बहुत अच्छा लगता है अगर आपके पास इलाइची पाउडर है तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं यह देखिए छिलको को हम साइट पे कर देंगे और इसके दाने जो हमने पीस लिए हैं वो खीर में डाल देंगे इस तरह और यह जो खिलके बचे हैं इनका इस्तमाल आप तब कर सकते हैं जब आप अपने लिए चाय बनाए तो चलिए देखिए खीर के अंदर एक बॉयल फिर से आ गया है अब इसको हम अच्छे से मिक्स करते जाएंगे आदा गंटा हो गया है खीर को पकते हुए अब इसके अंदर हम एट करेंगे चीनी मैंने यहाँ पर ढाई कप चीनी का इस्तमाल किया है अगर आपकी खीर की क्वांटिटी कम है तो आप चीनी को कम या जादा आपने टेस्क के अकॉर्डिंग कर सकते है अगर आपने नोटिस किया होगा तो मैंने अभी तक अपनी खीर के अंदर कोई भी कंडेंस मिल्क भी नहीं डाला आलक से कोई मलाई भी नहीं डाली और ना ही इसके अंदर कोई खोया डाला है फिर भी हमारी खीर एकदम रबडीदार बनेगी और इसका टेक्स्टर भी मैं आपको बनने के बाद दिखाऊंगी तो चलिए अभी इसको बनने में थोड़ी सी देर और लगेगी अब हम खीर को एक जाली से फिट से ढख देंगे और 15-20 मिनट गैस को बिल्कुल सिम करके इसको पकने देंगे चलिए 15-20 मिनट हो चुके हैं अब हम जाली हटा कर देख लेते हैं खीर पकने में और कितना समय लगेगा देखे बड़िया चीज खानी है तो हमें इंतजार तो करना ही पड़ेगा फुल क्रिम दूद से हम खीर बना रहे हैं तो देखिए इसमें बार बार मलाई आती जाएगी और हमें इस तरीके से उसको निकालते जाना है और इसी खीर के अंदर मिक्स करते जाना है आपने देखा होगा जब मैंने स्टार्टिंग में कड़ाई में दूद डाला था तो दूद की क्वांटिटी काफी जादा थी अब धीरे धीरे कड़ कड़ के दूद एक दम से कम हो गया है जब दूद अच्छे से कड़ जाता है तब ही उसका स्वाद खीर के अंदर आता है तो यह देखिए हमारी खीर बस बनने ही वाली है क्या आप भी अपने घर में खीर इसी तरीके से बनाते हैं या आपका खीर बनाने का तरीका कुछ और है मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं तो चली अब पांच मिनट के बाद हमारी खीर बनके तयार हो जाएगी गैस को हम फिर बन कर देंगे एक बर आप भी इसी तरीके से अपने घर में खीर जरूर बना कर देखें आपको ये तरीका बहुत ही अच्छा लगेगा तो चली खीर हमारी बन चुकी है अब मैं इससे सर्व करके दिखाती हूँ तो यहां मैंने खीर को एक बाउल में डाल लिया है यह देखिए आप इसका टेक्स्टर देखिए और देखिए दूद का कलर भी चेंज हो गया है और यह देखिए जो मलाई हम कठे करते जा रहे थे वो बिल्कुल रबडी की तरह इसके अंदर इकठी हो गई है अब आप इससे ड्राइफूर डाल कर डेकोरेट कर सकते हैं तो आज की यह रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें शेयर करें कमेंट करना ना भूलें और जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स पर वाचिंग